नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में ignou के mhd प्रोग्राम के फर्स्ट ईयर का एक अनिवार्य विषय mhd 6, उसी का चैप्टर 2 का हम लोग जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स है उन पर बात करेंगे। तो जो चैप्टर का नाम है वो है आदिकाल की पृष्ठभूमि, और इसके अंतर्गत जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है आदिकाल का स्वरूप और उसका महत्व, अपभ्रंश का स्वरूप और विकास, हिंदी भाषा का विकास, आदिकालीन साहित्य की पृष्ठभूमि, आदिकालीन साहित्य का वर्गीकरण। तो ये हो गया इस चैप्टर का मूल टॉपिक्स। तो इस वीडियो में हम लोग इन सारे टॉपिक्स पर बात करेंगे। तो आपके परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो स्किप किए बिना पूरा वीडियो देखिए ताकि इस चैप्टर से संबंधित जो भी कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। साथ ही इसी टॉपिक में जो ये वाला टॉपिक है आदिकालीन साहित्य की पृष्ठभूमि, ये तो एकदम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे ये टॉपिक नियमित रूप से पूछा ही जाता है। तो चलिए अब सारे टॉपिक्स को वन बाय वन कवर करते हैं। तो पहला जो है आदिकाल का स्वरूप और महत्व। तो आप जानते हैं कि आदिकाल में भारतीय चिंतन धारा का वह स्वरूप दिखाई देता है जिसमें परस्पर विरोधी तत्व एक साथ दिखाई देते हैं। राजनीतिक उथल-पुथल, विदेशी आक्रमण और दो दो संस्कृतियों के मिलन का परिवेश इस काल में दिखाई देता है। अर्थात आप कह सकते हैं कि उस समय बहुत ज़्यादा राजनीतिक उथल-पुथल हुआ, बहुत सारे विदेशी आक्रमण हुए, दो दो संस्कृतियों का मिलन हुआ। दो दो संस्कृतियों का मतलब मुख्य रूप से हिंदुओं और जो बाहर से आए हुए हैं मुस्लिम्स, उन लोगों के जो संस्कृति है अलग-अलग, उसका मिलन हुआ। इसी तरह इस काल में अशांति और बिखराव से छिन्न भिन्न सामाजिक स्थिति, विविध धर्म संप्रदाय और दर्शनों का विस्तार प्रचार भी दिखाई देता है। इस काल में साधारण लोगों को आकर्षित और भ्रमित करने वाले तंत्र मंत्र, टोने टोटके के साथ साथ जादू भरे चमत्कार आदि भी सामने आए। तो दूसरी ओर जैन, वैष्णव, शैव, कापालिक, शाक्त, सिद्ध, नाथ आदि अनेक धार्मिक संप्रदायों की प्रवृत्तियां भी इसके साहित्य में देखी जा सकती है। अर्थात आप कह सकते हैं कि उस समय जो सामान्य लोग थे वो थोड़े से अंधविश्वास में ज़्यादा बिलीव करते थे, और दूसरी ओर धार्मिक क्षेत्रों की बात हो तो बहुत सारे संप्रदाय उस समय सामने आए और ये संप्रदाय अपने हिसाब से साहित्य की रचना भी किए।
आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है, शायद ही भारतवर्ष के साहित्य में इतने विरोधी तत्व किसी काल में कभी आया होगा। इस काल में एक तरफ तो संस्कृत के ऐसे बड़े-बड़े विद्वान कवि उत्पन्न हुए जिनकी रचनाएं अलंकृत काव्य परंपरा की चरम सीमा तक पहुंच गई, और वहीं दूसरी ओर अपभ्रंश के ऐसे भी कवि हुए जो अत्यंत सहज सरल भाषा में अपना संक्षिप्त शब्दों में अपने मनोभावों को प्रकट करते थे। अर्थात जो हम लोग शुद्ध भाषा की बात करते हैं, संस्कृत की बात करते हैं, तो उसके भी बड़े-बड़े विद्वान हुए, बहुत सारी रचनाएं उन्होंने रची। और अगर अपभ्रंश की बात करें तो ये भी सहज सरल लोक भाषा में बहुत सारे रचनाएं किए। धर्म और दर्शन के क्षेत्र में भी महान प्रतिभाशाली आचार्यों का उदय इसी काल में हुआ था। और दूसरी ओर निरक्षर संतों के ज्ञान प्रचार का बीज भी इसी काल में बोया गया। इन संतों का प्रभाव सबसे अधिक जो भक्ति काल है उसमें दिखाई देता है। भाषा के दृष्टि से भी इस काल का साहित्यिक महत्व बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इस काल में भक्ति काल से लेकर आधुनिक काल तक की सभी प्रवृत्तियों के आदिम बीज मिल जाते हैं। अर्थात आगे का जो काल हुआ, जैसे हम लोग भक्ति काल का बात करते हैं, रीति काल का बात करते हैं, आधुनिक काल की बात करते हैं, तो सारे कालों में जो जो भाषाएं प्रचलित हुई तो सबका बीज कहीं ना कहीं आदिकाल में ही छुपा हुआ है। रचना शैलियों के सभी परवर्ती रूप भी इसी काल में दिखाई देते हैं। इस काल की आध्यात्मिक, श्रृंगारिक और वीरता की प्रवृत्ति का ही विकसित रूप परवर्ती साहित्य में मिलता है। अर्थात जो आगे जाके भक्ति काल में जिसमें हम लोग आध्यात्मिक साहित्य की बहुत ज़्यादा बात करते हैं, रीति काल में श्रृंगारिक रचनाओं की बात करते हैं, तो ये सारे जो प्रवृत्तियां हैं तो आदिकाल से ही दिखाई देना प्रारंभ हो गया था। अर्थात कहा जा सकता है कि सभी का मूल में कहीं ना कहीं आदिकाल ही है। ये हो गया। अब हम लोग बात करते हैं अगला टॉपिक, अपभ्रंश का स्वरूप और विकास। तो हिंदी साहित्य समीक्षकों ने अपभ्रंश भाषा का समय सन 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी तक माना है। अपभ्रंश का ऐसे तो शाब्दिक अर्थ होता है भ्रष्ट, विकृत या अशुद्ध। इस नाम का प्रयोग पहले पहले उस शब्द के लिए होता था जो भाषा के सामान्य मानदंड से गिरा होता था।
आरंभ में संस्कृत के विकृत शब्द के रूप के लिए भर्तृहरि, पतंजलि आदि व्याकरणाचार्यों ने अपभ्रंश का प्रयोग किया। अर्थात पहले इसका अर्थ था विकृत रूप या अशुद्ध रूप, लेकिन बाद में यही भाषा के रूप में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ। भाषा विशेष के अर्थ में अपभ्रंश शब्द का प्रयोग सन छठी शताब्दी के आसपास दिखाई देता है और इस तरह इस भाषा में साहित्य आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के बीच अधिक सृजित हुआ। यह सर्वमान्य तथ्य है कि प्रत्येक युग काल की एक साहित्यिक भाषा होती है और उसके समांतर विभिन्न प्रकार की जनभाषाएं भी बोली जाती है, अर्थात साहित्यिक भाषा और लोक भाषाएं। जिस प्रकार वेदों की भाषा छंदस ने उस समय की देसी भाषा से शक्ति प्राप्त करके संस्कृत का रूप ले लिया, उसी प्रकार पाली प्राकृत अपभ्रंश का रूप भी आगे जाके लिया। जिस प्रकार छंदस से संस्कृत तक का समय 1500 ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक रहा, उसी प्रकार प्राकृत और अपभ्रंश आर्य भाषाओं का समय 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी तक स्वीकार किया गया है। आज के उपलब्ध अपभ्रंश साहित्य को देखकर यह कहा जा सकता है कि इसके स्वरूप में अनेक रूपता है। इसका बड़ा भाग जैन कवियों द्वारा रचित है, जो धार्मिक साहित्य के रूप में दिखाई पड़ता है। इस साहित्य की एक बहुत बड़ी विशेषता है कि इसमें पौराणिक कथा प्रबंध, रहस्य और नीतिपरक कृतियाँ सभी प्रकार की रचनाएं इसमें मिलती है। जैन अपभ्रंश साहित्य के समान ही बौद्ध अपभ्रंश साहित्य भी है। यह भी धार्मिक दृष्टिकोण से ही लिखा गया है। इन बौद्ध जैन साहित्य के अतिरिक्त अपभ्रंश साहित्य की एक अन्य काव्य धारा जिसे लौकिक साहित्य भी कहा जाता है, यह भी काफ़ी प्रचलित हुआ। इसमें श्रृंगार प्रधान प्रबंध और मुक्तक दोनों प्रकार की रचनाएं इसमें लिखी गई। इन विशेषताओं के आधार पर अपभ्रंश साहित्य को निम्न धाराओं में बांटा जा सकता है। तो पहला, पुराण साहित्य। अपभ्रंश में प्रमुख रूप से जैनियों द्वारा पौराणिक कथाओं को लेकर इस प्रकार का साहित्य रचा गया। इसमें पुष्यदंत का नाम प्रमुख है, साथ ही स्वयंभू जो है वो इस धारा के सर्वप्रमुख रचयिता है।
तो पुष्यदंत का महापुराण, शांतिभद्र सूरी का बाहुबली रास इसकी प्रमुख रचनाएं हैं, अर्थात इस काव्य धारा की प्रमुख रचनाएं हैं। वैसे ही अगर चरित्र काव्य की बात करें या फिर चरित काव्य की बात करें तो इसमें लोकप्रिय व्यक्तियों का जीवन चरित्र का वर्णन होता है। इसके अंतर्गत भी पुष्यदंत प्रमुख कवि हैं और उनका जो रचना है नाग कुमार चरित या फिर नाग कुमार चरित्र, ये काफ़ी प्रसिद्ध हुआ। साथ ही जसहर चरित्र भी प्रसिद्ध ग्रंथ है। तो ये सब नाम भी थोड़ा इम्पोर्टेंट है, जैसे ये नाग कुमार चरित और जसहर चरित, तो थोड़ा सा ये नाम भी याद रखेंगे। अब बात करते हैं कथा काव्य की। तो इसके अंतर्गत धनपाल द्वारा रचित भविष्यत कथा का नाम प्रसिद्ध है। तो यहाँ भी ये धनपाल की जो रचना है भविष्यत कथा, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ये नाम को भी याद रखना है। जैन कवियों का नीतिपरक साहित्य की अगर बात करें तो यह दोहों के माध्यम से मुक्तक काव्यों की रचना करते थे। इसमें जीवन आदर्श है और रहस्यवादी स्वर भी है। जोइंदु का परमात्म प्रकाश और राम सिंह का पाहुड़ दोहा अपभ्रंश नीतिपरक साहित्य के उल्लेखनीय ग्रंथ है। तो ये जो नाम है ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे जोइंदु का जो रचना है परमात्म प्रकाश और राम सिंह का पाहुड़ दोहा, तो ये नाम भी थोड़ा याद रखेंगे। अब आ गया बौद्ध सिद्ध काव्य। बौद्ध सिद्ध काव्य जैन कवियों के समांतर अपभ्रंश में ही लिखा गया। इस धारा के अंतर्गत सरहपा और कन्हपा, ये इनका नाम भी काफ़ी प्रसिद्ध है अपभ्रंश साहित्य में, और इनका जो रचना है दोहा कोश, ये काफ़ी उल्लेखनीय है। MHD 6 का ही जो इकाई 3 है तो उसमें भी आपको ये सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। तो अगर आप थोड़ा सा अभी से ही इसको तैयारी कर लेते हैं अच्छे से तो अगला इकाई भी काफ़ी आसान हो जाएगा। ये हो गया। अब बात करते हैं हम लोग आदिकालीन रचनाएं। आदिकालीन रचनाओं के अंतर्गत आने वाला रासो साहित्य का संदेश काव्य अब्दुल रहमान द्वारा रचित संदेश रासक, ये भी अपभ्रंश में है, तो ये भी काफ़ी प्रमुख है, अब्दुल रहमान द्वारा रचित संदेश रासक। तो यही कुछ रचनाकार और रचना का नाम है जो कि आपको याद रखना है। जैसे कि हम लोग एक एक करके देखते गए कि जैन कवियों की बात करें तो जोइंदु का परमात्म प्रकाश, राम सिंह का पाहुड़ दोहा, ये महत्वपूर्ण था। बौद्ध सिद्ध काव्य की बात करें तो सरहपा और कन्हपा का दोहा कोश, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और वैसे ही अभी जो हम लोग देख रहे हैं कि अब्दुल रहमान द्वारा रचित संदेश रासक, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है।
तो संस्कृत के आचार्यों सहित अपभ्रंश के कवियों जैसे पुष्यदंत, स्वयंभू आदि ने अपभ्रंश को देसी भाषा कहा है। अपभ्रंश किस प्रकार देसी भाषा कही गई, इस संबंध में ये कहा जा सकता है कि वैदिक काल में छंदस साहित्यिक भाषा थी, उस समय संस्कृत लोक भाषा थी। कालांतर में छंदस ने लोक भाषा से शक्ति प्राप्त कर ली और संस्कृत के नए रूप में नई साहित्यिक भाषा सामने आई, जिसको कि हम लोग लौकिक संस्कृत कहते हैं, जिसमें रामायण, महाभारत आदि की रचनाएं भी हुई। जब संस्कृत साहित्यिक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित हो गई, तब प्राकृत लोक भाषा के रूप में थी और अब कालांतर में संस्कृत पंडितों की भाषा रह गई। इससे जनता से उसका संपर्क नहीं रहा। तब प्राकृत कुछ समय बाद साहित्यिक भाषा का रूप ले लिया, अर्थात अब लौकिक संस्कृत वो प्राकृत भाषा में बदल गया। प्राकृत भाषा के रूढ़ और बद्ध होने पर अपभ्रंश भाषा साहित्यिक भाषा के रूप में लोकप्रिय हो गई, अर्थात आगे जाके फिर लोक भाषा उसमें आके जुट गया और अब ये अपभ्रंश भाषा के रूप में सामने आ गया, जिसे कि देसी भाषा कहा जा रहा है। कुछ समय बाद जब अपभ्रंश का युग नहीं रहा, तब आधुनिक भारतीय भाषाओं में साहित्य की रचना होने लगी। आप कह सकते हैं कि मुख्य रूप से अब हिंदी भाषा में रचनाएं होने लगी। तो इस प्रकार साहित्यिक भाषाओं का देसी भाषाओं के साथ संपर्क हुआ और इस प्रकार भारतीय आर्य भाषा की अपभ्रंश अवस्था की शुरुआत हुई। अब हम लोग बात करते हैं हिंदी भाषा का विकास इस बारे में। जब प्राकृत भाषा पुस्तकों की भाषा हो गई, तब बोलचाल की भाषा में भी परिवर्तन हुआ, लेकिन जब तक वो बोलचाल की भाषा थी तब उसे देसी भाषा कहकर संबोधित किया जाता था। जैसे ही यह साहित्यिक भाषा हुई, वैसे ही उसे अपभ्रंश के नाम से संबोधित किया जाने लगा। यह धातव्य है कि देसी भाषा से अलग होने पर अपभ्रंश साहित्यिक अभिव्यक्ति की भाषा हो गई। उसमें धीरे-धीरे शास्त्रीयता का पुट आने लगा। इस रूप से अलग देसी भाषा और अपभ्रंश के मिश्रित रूप ने एक नई और स्वस्थ भाषा को विकसित किया। यह भाषा अपभ्रंश से आगे बढ़ी हुई भाषा थी, अर्थात इसमें हिंदी भाषा की बात हो रही है कि अपभ्रंश में जब फिर से देसी भाषा का मिश्रण हुआ तो ये हिंदी के रूप में सामने आया। इस दृष्टिकोण से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दो प्रकार की अपभ्रंश भाषाओं की चर्चा की है। पहली प्रकार की वो जिसका व्याकरण उन्होंने ही लिखा, इस प्रकार की भाषा में जैन कवियों, आचार्यों की रचनाएं हैं। दूसरे प्रकार को वो जो इसके साथ ही प्रचलित होने लगी थी, इसे ही आचार्य हेमचंद्र ने ग्राम्य भाषा की संज्ञा दी। इस भाषा में एक और जहां बौद्ध सिद्धों के दोहे और संदेश रासक जैसे काव्य रचे गए, वहीं दूसरी ओर इसमें लोक प्रचलित गेय और अभिनय काव्य जैसे रासो काव्य भी रचे गए। इसके बाद ही हिंदी भाषा का रूप विकसित होकर सामने आया। यह सर्वविदित है कि हमारे देश पर शासन कर रहे मुस्लिम शासकों की राजभाषा फारसी तो थी, लेकिन लोक व्यवहार और संपर्क के लिए तो उन्होंने जो तत्कालीन प्रचलित प्राकृत हिंदी भाषा थी उसी को अपनाया। धीरे धीरे आदिकाल के आगामी वर्षों में इन्हीं रूपों में से एक रूप राजस्थानी साहित्य से संबंधित डिंगल था। तो ये दो भाषा रूप का हम लोग बात करते हैं, एक डिंगल और एक पिंगल, है ना। तो जो पश्चिमी राजस्थान में जो साहित्यिक भाषा थी जो चारण कवियों द्वारा लिखी गई थी उसे डिंगल कहा जाता है, और पिंगल पूर्वी राजस्थान का साहित्यिक रूप है जो भाट जाति के कवियों द्वारा रचा गया। तो अर्थात ये भी प्राचीन रूप है, तो राजस्थानी साहित्य से ये संबंधित है। इसी प्रकार हिंदी भाषा का दूसरा रूप जो कि पिंगल के नाम से विकसित हुआ है ना, तो ये दोनों रूप सामने आया। इन रूपों के अतिरिक्त हिंदी भाषा का तीसरा विकसित रूप सामने आया, उसे साहित्य समीक्षकों में हिंदवी नाम से संबोधित किया। इसको तेरहवीं सदी के आसपास अमीर खुसरो के साहित्य में देखा जा सकता है। तो आप कह सकते हैं कि ये सब जो स्टेज है ये हिंदी के विकास का एकदम प्रारंभिक स्टेज है, है ना। अर्थात अपभ्रंश से अब धीरे धीरे वो राजस्थानी साहित्य के रूप में डिंगल और पिंगल के रूप में सामने आया, और फिर धीरे धीरे हिंदवी नाम से फिर ये सामने आया। अमीर खुसरो की रचनाएं इसमें देखी जा सकती है। अब हम लोग बात करते हैं आदिकालीन साहित्य की पृष्ठभूमि। तो ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, साथ ही ये बहुत ही आसान टॉपिक भी है, आराम से हो जाता है। तो चलिए एक बार सुन लेने से हमको लगता है फिर आप इसे कभी नहीं भूलिएगा। हिंदी साहित्य के इतिहास में यह एक ऐसा समय था जब केंद्रीय सत्ता का पतन हो चुका था, अर्थात सम्राट हर्षवर्धन की मृत्यु हो चुकी थी और उनके मृत्यु के बाद संपूर्ण राष्ट्र छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त हो गया था। अर्थात कोई इस तरह का राजा फिर सामने नहीं आया जो ये कह सके कि मैं पूरे राष्ट्र का सम्राट हूँ। इस युग में राजा अपने वैयक्तिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए वीर योद्धाओं का प्रयोग करते थे।
इस काल में सर्वाधिक साहित्य रचना राजस्थान में हुई। इस कारण साहित्य की भाषा डिंगल पिंगल ही रही। इस युग में ऐसा साहित्य भी काफी मात्रा में लिखा गया जिसने अपभ्रंश भाषा का परिष्कृत रूप दिखाई देता है। इस युग की कुछ मुख्य परिस्थितियां इस प्रकार है। तो हम लोग इसमें राजनीतिक पृष्ठभूमि की बात करेंगे, आर्थिक पृष्ठभूमि की बात करेंगे, सामाजिक पृष्ठभूमि की बात करेंगे, धार्मिक पृष्ठभूमि की बात करेंगे, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की बात करेंगे। अगर पृष्ठभूमि से संबंधित प्रश्न आपका एग्जाम में आता है तो ये सबसे आसान होता है। सबसे पहले तो आप इसके पॉइंट को सोच ले कि हमें किस बारे में लिखना है, जैसे सामाजिक पृष्ठभूमि के बारे में, राजनीतिक पृष्ठभूमि के बारे में, धार्मिक पृष्ठभूमि के बारे में, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बारे में। तो आपका पॉइंट तैयार हो गया। अब इस सबको थोड़ा-थोड़ा डिस्क्राइब कर देना है। तो पहले हम लोग बात कर रहे हैं राजनीतिक पृष्ठभूमि की। तो यह युग राजनीतिक दुरावस्था, अस्त व्यस्तता और गृह कलह का युग था। एक और विदेशी आक्रमण की निरंतर चलने वाली भीषण आंधियां थी, तो दूसरी ओर राजाओं और सामंतों की आपसी फूट तथा शत्रुता देश को खोखला कर रही थी। तो यही मुख्य रूप से उस समय का परिस्थिति था कि देश में केंद्रीय सत्ता नहीं थी, हर्षवर्धन की मृत्यु हो चुकी थी, छोटे-छोटे राजा बन गए थे, ये सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए ही लड़ते रहते थे, अर्थात दूसरे राजाओं के साथ ज़्यादा तालमेल नहीं था, मेल नहीं था। इसी का फायदा उठाकर जो विदेशी आक्रमणकारी हैं वो भी आ गए और भारत पर राज स्थापित करने का प्रयास करने लगे। तो इस तरह की स्थिति थी उस समय। मुसलमानों ने भारतीय राजाओं की आपसी कलह का लाभ उठाया। दसवीं शताब्दी में गजनी के सुल्तान महमूद गजनी ने भारत के उत्तर पश्चिमी सीमांत के राज्यों पर विजय प्राप्त कर ली। उसने मथुरा, कन्नौज, ग्वालियर, कालिंजर को जीतकर सोमनाथ के मंदिर की अपार धनराशि को लूट ली। दक्षिण के चोल वंशीय राजा राजेंद्र ने महमूद गजनवी को उखाड़ने में अन्य राजाओं को कोई सहयोग नहीं किया। अर्थात उस समय यह सोच बन गया था कि वो जहां आक्रमण कर रहा है तो उसका समस्या है, वो समझ ले, मैं क्यों सहयोग करूं। और इसी कारण से आसानी से वो क्या है, लूट कर ले जाने में सफल हुए। ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में अजमेर में चौहान, दिल्ली में तोमर, कन्नौज में गहवाल राजाओं का शासन था। अजमेर के बीसलदेव चौहान ने सीमांत उत्तर पश्चिमी भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया था। इसी समय मोहम्मद गोरी ने भारत विजय के सपने देखे। उसने भारत पर कई आक्रमण किए। अजमेर के राजा पृथ्वीराज चौहान ने गौरी को अनेक बार पराजित किया था, किंतु जब पृथ्वीराज जागरूक न रहा तो यह राजा परमार के साथ युद्ध में उलझ गया तथा कन्नौज के राजा जयचंद से शत्रुता रखने लगा। तो इन परिस्थितियों का फायदा उठाकर मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज पर आक्रमण किया और उसे अंततः पराजित कर दिया। पृथ्वीराज की पराजय के साथ ही भारत में मुस्लिम साम्राज्य की नींव पड़ गई। मोहम्मद गोरी ने अपने राज्य का विस्तार किया और धीरे-धीरे मुस्लिम साम्राज्य की पताका समस्त उत्तर भारत में फहराने लगी। आदिकाल की राजनीतिक परिस्थितियों के अध्ययन से यह स्पष्ट हो जाता है कि उस समय के राजपूत राजा अपने छोटे से प्रांत को ही राष्ट्र समझते थे और वे उसी की रक्षा करना अपना धर्म समझते थे। संकुचित राष्ट्रीयता के कारण मुसलमानों ने लगभग संपूर्ण भारत पर आधिपत्य जमा लिया, अर्थात इसमें आपसी एकता नहीं था, इसलिए ऐसा हुआ कि जो विदेशी आक्रमणकारी थे वो भी भारत में अपना आधिपत्य जमा लिए। अब हम लोग बात करते हैं सामाजिक पृष्ठभूमि की। किसी भी देश की राजनीतिक और धार्मिक परिस्थितियों का उसकी सामाजिक परिस्थितियों पर गहरा प्रभाव पड़ता है। जिस समय देश की धार्मिक और राजनीतिक परिस्थितियां शोचनीय हो, उस समय उच्च सामाजिकता की आशा नहीं की जा सकती। दसवीं और ग्यारहवीं सदी में इससे कुछ पहले ही भारतीय समाज वर्ण के आधार पर जातियों की कठोर व्यवस्था में जकड़ा जा चुका था। इस समय कर्म के आधार पर नहीं बल्कि जाति के आधार पर व्यक्ति को श्रेष्ठ अथवा निकृष्ट समझा जाता था, अर्थात वर्ण व्यवस्था चरम पर था। जातियों का वर्ग भेद बढ़ता जा रहा था। समाज में छुआछूत की दुर्गंध बहुत अधिक मात्रा में फैल चुकी थी। हिंदू समाज से बहिष्कृत लोग पुनः अपना वर्ग वापस नहीं पा सकते थे। समाज विभिन्न प्रकार की रूढ़ियों से ग्रस्त था। सामंतों की वीरता का दम समाज की छाती पर भयंकर विषधर बनकर लहराने लगा था, अर्थात सामंतों का अत्याचार भी काफी बढ़ गया था। इस समय राजपूत वंश में स्वयंवर प्रथा प्रचलित थी। स्वयंवरों के अवसर पर वीरता और सम्मान के नाम पर अपहरण कांड होते थे। इसी कारण ऐसे अवसरों पर रक्त की नदियां बह जाना एक सामान्य सी बात थी। इस इस समय एक और तो कर्तव्य निष्ठा और वीरता का प्रवाह था, तो दूसरी ओर भोग विलास और रंग रैलियों की भरमार भी थी। समाज में क्षत्रियों का प्राधान्य हो चला था। इस समय की राजपूत स्त्रियों में भी वीरता और साहस का अभाव नहीं था। युद्ध क्षेत्र में पीठ दिखाने वाले पुरुष को सर्वत्र अपमानित होना पड़ता था। स्त्रियां अपनी पति की चिता पर जौहर करने में भी किसी प्रकार का संकोच नहीं करती थी। राजा लोग युद्ध से लौटने पर अपने रानियों के साथ रंगरैलियां मनाते थे।
उस समय स्त्रियों को समाज में अधिक सम्मान नहीं मिलता था, बल्कि उन्हें भोग विलास की सामग्री समझा जाता था। अब हम लोग बात कर लेते हैं आर्थिक क्रियाकलाप इस बारे में। तो आदिकालीन युग का जो मुख्य आधार था वो तो कृषि ही था। उस समय के पदाधिकारियों को नगद वेतन न देकर कोई जागीर दे दी जाती थी। जागीर अर्थात जमीन दे दी जाती थी। दूसरी बात यह कि किसान की पैदावार में से आधा भाग तो राज्य का होता था। इस युग का समाज दो वर्गों में बटा था, उत्पादक और उपभोक्ता। अर्थात जो फसल को उगाते थे वो उत्पादक और उसका उपयोग करने वाले उपभोक्ता। उत्पादक वर्ग को समाज में उपेक्षा और अनादर की दृष्टि से देखा जाता था। यह इसलिए कि ये दूसरे के उत्पादन का लाभ न उठाकर स्वयं ही उत्पादन करके आत्मनिर्भर होने का निरंतर प्रयास करते थे। दूसरी ओर उपभोक्ता वर्ग उत्पादक वर्ग की गाढ़ी कमाई का लाभ उठाकर चैन की बंसी बजाया करते थे। अर्थात जो उपभोक्ता थे उनकी स्थिति ज़्यादा अच्छी थी। इस प्रकार ये उच्च वर्ग से अपना संबंध रखते थे। इनकी प्रशंसा में कवि और चारण रचनाशील थे। अर्थात इनकी स्थिति ठीक थी, उत्पादक की स्थिति अच्छी नहीं थी। अब बात करते हैं हम लोग धार्मिक स्थिति की। तो इस युग में धर्म के क्षेत्र में अराजकता विद्यमान थी। उत्तर भारत में ब्राह्मण धर्म, बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म की प्रधानता थी। बौद्ध धर्म और जैन धर्म में अनेक बुराइयों का प्रवेश हो चुका था। शंकराचार्य के प्रयत्नों से बौद्ध धर्म छत विछत हो चुका था। बौद्ध धर्म कई शाखाओं में बंट चुका था। हीनयान, महायान, वज्रयान, सहजयान, मंत्रयान आदि विचित्र कर्मकांड प्रधान संप्रदाय में ये विभक्त हो गया था। बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा ने भ्रष्टाचार को बहुत अधिक बढ़ावा दिया। चमत्कार प्रदर्शन करने के नाम पर ये तथाकथित धार्मिक लोग भोली भाली जनता को ठगते थे। निम्न जाति की स्त्रियों के साथ भोग विलास एक साधारण सी बात हो गई थी। अलौकिक शक्तियों और सिद्धियों की प्राप्ति के लिए बौद्धों के विभिन्न संप्रदाय गुप्त मंत्रों का याप, नारी संभोग तथा सुरापान आदि करते थे। इस युग में धर्म की आड़ में अधर्म का पोषण हो रहा था। तंत्र मंत्र द्वारा सिद्धि की इस परंपरा का जैन धर्म पर भी प्रभाव पड़ा। बौद्धों की देखा देखी वैष्णव संप्रदाय भी विकृति के शिकार होने लगा।
पांचराज, शैव, कापाली, कालमुख आदि संप्रदाय भी वाम मार्ग से प्रभावित हो चुके थे। शाक्त संप्रदाय में भी सुरा सुंदरी के प्रति गहन आकर्षण व्याप्त हो चुका था। सुरा अर्थात शराब और सुंदरी अर्थात स्त्रियां। समाज का निम्न वर्ग कामाचारियों के चंगुल में अधिक उलझा हुआ था। इसी प्रकार बौद्ध धर्म के विकृत और शैव धर्म के विकृत रूप से नाथ पंथ विकसित हुआ। इस युग में बौद्ध धर्म के पतन के कारण ब्राह्मण धर्म पुनः प्रतिष्ठित हुआ, परंतु उसमें भी अनेक बुराइयों ने प्रवेश पा लिया। ब्राह्मण धर्म दो भागों में विभक्त हो गया था, शैव धर्म और वैष्णव धर्म। अर्थात भगवान शिव को आराध्य मानने वाले शैव धर्म के अंतर्गत आए और भगवान विष्णु को आराध्य मानने वाले वैष्णव धर्म के अंतर्गत आए। ब्राह्मण धर्म के पुनः प्रतिष्ठित होने से वर्ण व्यवस्था फिर से जीवित हो उठी थी। हिंदुओं में आचार विचार, व्रत पूजादि की भावना में वृद्धि हुई। हिंदू समाज में धर्म के नाम पर आडंबरों को अधिक महत्व दिया जाने लगा। इस युग में ब्राह्मण अपने प्राचीन गौरव को खो बैठे थे। राज दरबार में अपने आश्रयदाता का गुणगान करने वाले कुछ ब्राह्मण आदर के पात्र समझे जाते थे। हिंदुओं में शिव तथा नारायण की उपासना लोकप्रिय होने लगी थी। इस युग में सिद्धनाथ साहित्य से तत्कालीन वाम मार्गी संप्रदायों को विकृति का परिचय भी मिलता है। इसी समय इस्लाम धर्म भी तलवार के जोर पर पनपने लगा था, किंतु आदिकालीन साहित्य पर इसका अधिक प्रभाव दिखाई नहीं देता है। अब बात करते हैं अगला टॉपिक और अंतिम टॉपिक, मिश्रित सांस्कृतिक प्रक्रिया। तो यह काल राजनीतिक अराजकता तथा बाहरी आक्रमणों का युग था। इस युग में मुख्यतः मुसलमानों जैसे महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी आदि के आक्रमण हुए। मुसलमानों ने धीरे धीरे हमारे देश के बहुत बड़े भूभाग पर अधिकार जमा लिया। मुसलमानों के भारत में रहने से हिंदू तथा मुस्लिम संस्कृतियों का एक दूसरे पर प्रभाव पड़ा। प्रारंभ में मुसलमान भारतीय संस्कृति की ओर विशेष रूप से आकृष्ट हुए। उन्होंने संगीत, वास्तुकला, ज्योतिष, गणित तथा आयुर्वेद आदि का भी अध्ययन किया। यद्यपि मुसलमानों ने क्रूरता और अत्याचार का ही विशेष अवलंबन किया था, फिर भी पारस्परिक आदान प्रदान जारी रहा। सांस्कृतिक दृष्टि से मुसलमान हिंदुओं पर विजय न पा सके, बल्कि वे स्वयं भारतीय रंग में रंग गए। कुछ विद्वान इस काल को हिंदू मुसलमान संस्कृतियों का मिलन काल भी कहते हैं।
हिंदू संस्कृति पर भी धीरे धीरे मुस्लिम संस्कृति का प्रभाव दृष्टिगत होने लगा। भारत में प्रचलित प्रमुख मेलों, तीज त्योहारों, वेशभूषा, आहार विहार, मनोरंजन आदि पर मुस्लिम संस्कृति का कुछ प्रभाव दिखाई देने लगा था। मुस्लिम राजाओं के प्रभाव से हिंदू राज दरबारों में भी मुस्लिम कलाएं प्रवेश करने लगी थी। अर्थात आप कह सकते हैं कि जो दो संस्कृति पहले पहले तो टकराव दिखाई दिया, लेकिन धीरे धीरे ये दोनों संस्कृति एक दूसरे से मिलकर एक मिश्रित संस्कृति का ही विकास किए। अब हम लोग इस वीडियो का जो अंतिम टॉपिक है, आदिकालीन साहित्य का वर्गीकरण, अर्थात आदिकाल के जो रचे गए साहित्य है उसे हम किन किन प्रकारों में बांट सकते हैं। तो आप जानते हैं कि आदिकाल अंतरकलह और बाह्य संघर्षों का युग था। इस युग में साहित्य अपने सृजन पथ पर आगे बढ़ रहा था। संस्कृत साहित्य की अपनी परंपरा में विकास हो रहा था। ज्योतिष, दर्शन, स्मृतियों की टीकाएं लिखी जा रही थी। भवभूति तथा राजशेखर ने नाटक तथा काव्य क्षेत्र में अपनी प्रतिभा का सशक्त परिचय दिया था। इस समय के साहित्य में पांडित्य और चमत्कार प्रदर्शन की प्रवृत्ति बढ़ रही थी। श्री हर्ष का नैषध चरित्र इसका प्रमाण भी है। इस काल में जयदेव, कुंतक, हेमचंद, विश्वनाथ, सोमदेव जैसे महान विद्वान तथा आचार्य उपस्थित हुए। कलहन की राज तरंगिनी इसी युग में लिखी गई। अध्ययन को सुविधाजनक बनाने के लिए आदिकालीन साहित्य को निम्न श्रेणियों में बांटा जा सकता है। पहला हो गया सिद्ध साहित्य, फिर नाथ साहित्य, जैन साहित्य, रासो काव्य, लौकिक साहित्य और गद्य रचनाएं। तो इन वर्गों में, इन श्रेणियों में इसे बांटा जा सकता है। सिद्ध साहित्य का संबंध बौद्ध साहित्य से स्वीकार किया जाता है। यह भी सत्य है कि सिद्धों की रचनाएं हिंदी के आरंभिक दौर से प्रभावित रही है। सिद्ध वज्रयानी थे, तो ये वज्रयान बौद्ध धर्म का ही एक शाखा था, क्योंकि उनकी साधना वज्रयानी थी और ये साधना वाम मार्गी थी। दूसरी बात कि सिद्धों ने अपने विभिन्न साधनाओं के द्वारा न केवल स्थापित मान्यताओं का ही विरोध किया, अपितु सामाजिक गतिविधियों का भी विरोध किया। इस प्रकार उनका विरोधी स्वर सामाजिक स्तर पर होता हुआ साहित्यिक अनुभूति और भाषा के अभिव्यंजना के विभिन्न रूपों पर भी दिखाई देती है। उनके इस प्रकार के विरोध का यह वैशिष्ट्यता था कि व्यवस्था से सीधा टक्कर न लेकर कभी अर्थ को उलटकर तो कभी छुपकर प्रकट किया करते थे, जिससे वे व्यवस्था से सीधे न टकराकर अपने मंतव्य को जैसे साहित्य के माध्यम से ही स्पष्ट कर सके। तो वैसा ही नाथ साहित्य, तो इसका आरंभ भी सिद्ध साहित्य के कुछ बाद ही हुआ। इसका दार्शनिक पक्ष शैव मत से प्रभावित था, लेकिन उनका व्यवहारिक पक्ष पतंजलि के हठ योग का है। नागपंथियों की साधना सिद्धों के साधना के विपरीत रही। उन्होंने साधना को सहज और संभाव्य बनाकर प्रस्तुत किया। नाथ साहित्य की दो सर्वप्रमुख विशेषताएं रही। पहली यह कि उसने अपनी धर्मनिरपेक्ष दृष्टि प्रस्तुत की। इसके लिए उसने ईश्वर से मिलाने वाला योग हिंदू मुसलमान दोनों के लिए अभेद रूप से प्रस्तुत किया। इसी प्रकार इस साहित्य में किसी प्रकार की धार्मिक कट्टरता नहीं रही। दूसरी बात यह कि नाथों के साहित्य में याजावरी साहित्य का गुण मिलता है। नाथ योगी अपने धर्म प्रचार के लिए एक से दूसरे प्रदेशों में यात्रा करते रहते थे। इससे वे विभिन्न स्थानों की संस्कृति, भाषा और व्यवहार से परिचित होने के साथ-साथ भाषा के प्रभाव को भी अपनाते रहे। यही बात निर्गुण साहित्य में भी दिखाई देती है। नाथ साहित्य के प्रभाव भक्तिकाल के संत साहित्य पर भी पड़ा है। अर्थात जब भक्ति काल में हम लोग निर्गुण साहित्य के बारे में पढ़ेंगे तो स्पष्ट रूप से हम लोग समझ पाएंगे कि नाथ साहित्य का प्रभाव उन संतों पर भी बहुत ज़्यादा पड़ा है। अब बात करते हैं जैन साहित्य की। तो जैन साहित्य अपभ्रंश भाषा में ही अधिकतर लिखा गया। इसके सिवाय जैन साहित्य हिंदी भाषा और साहित्य की रचना भी उन्होंने किया, जैसे शालिभद्र सूरी द्वारा कृत भरतेश्वर बाहुबली रास, वैसे ही असुन की कृति चंदनवाला रास, इन धर्म सूरी कृत शालिभद्र रास। इस प्रकार कहा जा सकता है कि जैन साहित्य हिंदी साहित्य का एक अभिन्न अंग है। आदिकालीन साहित्य की अगर बात करें तो इसकी एक विशिष्ट देन जिसको हम लोग कहते हैं रासो काव्य या रासो साहित्य। इस साहित्य में वीर रस का प्रवाह प्रखर हुआ है। इस साहित्य के रचनाकार भट्ट और चारण कवि ही रहे। रासों के साथ साथ रास शब्द का भी उल्लेख मिलता है।
इन दोनों में अंतर यह है कि रास काव्य धारा में जहाँ जीवन के अनेक चित्र हैं, वहीं रासो काव्य में युद्ध और प्रेम के स्वरूप को ही संवेदनात्मक स्तर पर देखा जा सकता है। अब तो इन दोनों का अर्थ एक विशेष प्रकार के काव्य के लिए रूढ़ हो गया है, जिसको हम लोग रासो काव्य के नाम से ही जानते हैं। यह ध्यातव्य है कि रास काव्य में जैन कवियों द्वारा लिखे गए रासक ग्रंथ जैसे संदेश रासक जैसे काव्य हैं, तो रासो काव्य में चारण कवियों द्वारा लिखे गए वीर भावों से लबालब रचनाएं भी दिखाई देती है। आदिकालीन साहित्य धार्मिक साहित्य तक सीमित न रहकर लोक साहित्य तक भी पहुंच रहा था। यह लौकिक साहित्य राजस्थान, दिल्ली और मिथिला की लोक संवेदना की झलक प्रस्तुत करने वाला रहा। इसमें भक्ति और श्रृंगार परक रचनाएं हुई। जनता के मनोरंजन के लिए झांकियों और पहेलियां भी रची गई। तो इस तरह से ये था mhd 6 का जो इकाई 2 है उसका कंप्लीट सिलेबस, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इससे कवर कर लिए। उसी प्रकार से अगर mhd 6 के आप बाकी CHAPTERS का भी वीडियो देख सकते हैं तो इन वीडियोस पर क्लिक कर सकते हैं, इस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। साथ ही ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर सकते हैं, चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।